हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ चने की दाल पालक और वो भी बिल्कुल अपने नानी के तरीके से। मेरी नानी बहुत ही अच्छी चने की दाल बनाती थी, जो मुझे आज तक उसका स्वाद याद है फ्रेंड्स। इतनी अमेजिंग लगती है ना। पहले तो देखिए क्या होता था, हारी और चूल्हे में बनती थी दाल, कोई कुकर वगैरह कोई सीटी वगैरह नहीं लगती थी दाल में, जिससे दाल का स्वाद ही अलग लेवल का होता था। तो आज मैंने बिल्कुल अलग तरीके से ये दाल बनाई है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करके जाएं। चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने आधी कटोरी चने की दाल और दो चम्मच हरी मूंग की दाल, इनको दो बार धो के गर्म पानी में 15-20 मिनट के लिए भिगो के रख दिया था और ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। साथ ही साथ हमने 400 ग्राम पालक अच्छे से धो के पोंछ के काट के रख लिया है। एकदम नए तरीके से हम ये दाल बनाएंगे, तो इसके लिए मैंने कुकर में डाल दिया है पानी। मैंने पानी गर्म करके लिया है, आप डायरेक्ट गैस पे भी गर्म कर सकते हैं। और जो अब हमने दाल भिगो के रखी थी ना, वो इस गर्म पानी के अंदर डाल देंगे। इस दाल में मैं सीटी नहीं लगाऊंगी, इसको हम खुले में ही बनाएंगे। इस तरह से एकदम ऑथेंटिक, मतलब बिल्कुल बढ़िया वाला स्वाद आएगा दाल में। और स्वाद के अनुसार अब इसमें नमक डाल दिया है, क्योंकि हमने गर्म पानी लिया था। तो देखिए फटाफट से दाल में उबाल आ गया है और ऊपर आप देखिए कितना सारा झाग जैसा आ गया है। ये सारा झाग हमें यहाँ पे हटा देना है। इस तरह से चम्मच की सहायता से सारा झाग हम हटा देंगे। अगर हम कुकर में सीटी लगाते हैं ना दाल में, तो फिर ये झाग हम नहीं हटा पाते हैं। तो बिल्कुल जैसे हमारी दादी नानी वगैरह दाल बनाती थी ना, हारी में या फिर चूल्हे पे हांडी में बनाती थी, उसी तरीके से मैं ये दाल बनाने वाली हूँ। और इतना अमेजिंग इसका स्वाद आता है ना फ्रेंड्स, एक बार ट्राई करना अगर आपने इस तरह से दाल नहीं बनाई है कभी। तो लगभग लगभग हमने सारा ही झाग यहाँ पे हटा दिया है और देखिए पानी कितना क्लीन हो गया। इस झाग को हम डिस्कार्ड कर देंगे, फेंक देंगे। और एक बार फिर से अगर आपको लगे कि ज़्यादा झाग आ रहा है पानी पे, तो फिर से आप निकाल सकते हैं। ये देखो सारा झाग निकालने के बाद एकदम क्लियर हो गई है दाल हमारी। अब इसे हम ढक देंगे, 15-20 मिनट के लिए उबलने देंगे, जब तक कि दाल अच्छे से मैश ना होने लग जाए, मतलब अच्छे से पक ना जाए। साथ ही साथ हम दाल के लिए तड़का तैयार कर लेंगे। तो कढ़ाई में मैंने डाल दिया दो बड़े चम्मच देसी घी। घी के साथ ये दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप चाहें तो घी और बटर मिला के ले सकते हैं, नहीं तो आप तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन दाल का तड़का अगर घी में लगाते हैं ना तो ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, इसमें डाल देंगे आधी चम्मच जीरा और दो चुटकी के जितनी हींग, क्योंकि हम चने की दाल बना रहे हैं ना, तो थोड़ी सी डाइजेस्ट करने में भारी होती है। हींग डालने से डाइजेशन में हेल्प मिलेगी। चार पांच कलियां लहसुन की, जिसको बारीक बारीक मैंने काट लिया था, और एक टुकड़ा अदरक, उसको भी बारीक काट के ही लिया है। इनको भी भूनेंगे घी में, बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करेंगे।
हल्का हल्का देखिए ब्राउन हो गया है लहसुन और अदरक। अब इसमें ये एक बड़ा प्याज हमने जो काट के रखा था वो डाल दिया है। प्याज को भी थोड़ा सा ब्राउन होने तक भूनेंगे। साथ ही डाल दिए दो हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, ये ज़्यादा तीखी नहीं है इसलिए मैंने दो डाल दी हैं। और ये हमारा हरा पालक कितना बढ़िया लग रहा है ना देखने में ही। थोड़ा सा मैंने यहीं पे डाल दिया है, बाकी हम बाद में डालेंगे। पालक को आपको दाल के साथ उबालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत जल्दी पक जाता है। यहाँ पे देखिए दाल भी मैं चेक कर रही हूँ तो बिल्कुल अच्छे से पक गई है, एकदम सॉफ्ट हो गई। मूंग की दाल तो बहुत ही जल्दी पक जाती है और हमने ये दाल को ना गर्म पानी में भिगो के लिया था तो ये अच्छे से फूल गई थी, जिससे और भी जल्दी पक जाती है दाल हमारी। तो थोड़ा सा जो हमने पालक डाला था वो भी प्याज के साथ अच्छे से भुन गया। अब ये दो टमाटर बिल्कुल बारीक बारीक काट के मैंने डाल दिए हैं। अब इसमें कुछ सूखे पाउडर मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैंने डाला आधी चम्मच सूखा धनिया पाउडर, वही रूटीन के जो मसाले होते हैं। हल्का सा नमक डाल दिया है। नमक क्योंकि हमने दाल को उबालते वक्त भी डाला है ना, तो थोड़ा ही डालेंगे यहाँ पे। बाद में आप चेक करके अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। आधी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छा एकदम ढाबे वाला कलर आ जाएगा दाल में। वैसे टोटली ऑप्शनल है क्योंकि ऐसे भी ये दाल खाने में बहुत अमेजिंग लगती है। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च। टमाटर भी देखिए सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। एक चम्मच कटा हुआ हरा धनिया, इसको भी टमाटर के साथ एक बार भून लेंगे। और टमाटर देखिए कितना बढ़िया मैश हो रहा है, मतलब बिल्कुल पक चुका है यहाँ पे। अब जो हमारा बचा हुआ पालक है ना, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। इस तरह से बाद में पालक डालने से क्या होता है ना, बिल्कुल ग्रीन रहता है, मतलब इसका कलर ज़्यादा डार्क नहीं होता, फिर ये देखने में बहुत अच्छा लगता है। और पकने में तो इसको समय लगता ही नहीं है, सिर्फ एक या दो मिनट में भाप में इतना अच्छा सॉफ्ट हो जाता है ना पालक।
देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना कलर भी देखने में। और सिर्फ एक डेढ़ मिनट ही लगा है इसको। तो मसाला यहाँ पे भुन के तैयार हो गया है, बहुत अच्छा मसाला बनाया है। यहाँ पे हमारी दाल भी तैयार है। ये देखिए कितनी बढ़िया से ये पक चुकी है, एक भी सीटी हमने इसमें नहीं लगवाई है। मसाला भी बन गया है, दाल भी हमारी उबल चुकी है। और इस तरह से क्या होता है ना, दाल हमारी फूटती नहीं है, मतलब बिखरी बिखरी नहीं होती। देखिए आप इसमें देख सकते हैं सारी दाल साबुत है, जो चने की दाल हमने डाली थी ना, अगर इसमें सीटी लगा देते तो फिर सारी ही दाल बिखर जाती है, मतलब आप समझ सकते हैं कि बिल्कुल एकदम मैश हो जाती है। अब इसमें डाल देंगे एक गिलास गर्म पानी। कुकिंग करते वक्त जहाँ तक हो सके ना आप गर्म पानी का यूज कीजिए। ठंडा पानी डालने से क्या होता है, हमारा कुकिंग प्रोसेस थोड़ा स्लो हो जाता है, मतलब रुक जाता है। और अगर आप गर्म पानी डालते जाएंगे ना तो कुकिंग प्रोसेस आपका कंटिन्यू उसी तरह से चलता जाएगा और जो भी आप डिश बना रहे हैं फटाफट से बन जाएगी। सबसे लास्ट में हमने डाल दिया दो पिंच गरम मसाला। ये घर का बना हुआ गरम मसाला है। आप इसमें चाहें तो थोड़ी सी कसूरी मेथी भी हाथ से क्रश करके डाल सकते हैं। और फ्रेंड्स आप यकीन नहीं करेंगे कि कितनी अच्छी दाल बनी है ये, इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट। इसे आप चपाती, पराठे, नान जिसके साथ चाहे इंजॉय कर सकते हैं। हमारे यहाँ पे तो मोस्टली चूरमे के साथ ही चने की दाल बनाई जाती है। ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया। दाल हमारी बनके तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी सुंदर इसकी रंगत आई है, देखिए कितना सुंदर कलर है। और दाल की कंसिस्टेंसी ना आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, मतलब कितनी गाढ़ी या पतली आप रख रहे हैं या फिर चपाती के साथ खा रहे हैं या चावल के साथ, उसके हिसाब से। अब इसमें एक स्पेशल तड़का और लगाएंगे, उसके लिए मैंने डाल दी है एक चम्मच घी। इसमें कुछ दाने डाल देंगे हम मेथी के। जो मेथी दाना होता है ना, इससे भी बहुत अच्छा स्वाद आएगा। चुटकी भर हींग, हींग हमने पहले भी तड़के में डाल दिया था। थोड़ा सा लहसुन, थोड़ी सी अदरक और आधी हरी मिर्च। ये वाला तड़का अगर आप दाल के अंदर भी एक बार मिक्स कर देंगे ना तो दाल का स्वाद कई गुना बढ़ जाएगा। थोड़ी सी डाल दी है कसू काश्मीरी लाल मिर्च। ये तड़का वैसे ऑप्शनल है, दाल आप ऐसे भी जैसे मैंने पहले तड़का लगा के बनाई है वैसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम बिल्कुल आज ना ढाबा स्टाइल बना रहे हैं, इसलिए इसमें स्पेशल वाला अपना तड़का लगा दिया है। तड़के को कर देंगे दाल के अंदर मिक्स। ये देखिए क्या ही ज़बरदस्त फ्रेंड्स हमारी दाल बनके तैयार हुई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे, इससे ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया लग रही है ना ये देखने में।
उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक कर दें दोस्तों। चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए दोस्तों इतना ही। जल्दी हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और नई नई रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।